पोट्री कला से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं आज हम इस वीडियो में लेके आए हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए फटाफट से सब्सक्राइब और नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर फिर बेल आइकन दबाएं। पोट्री, मिट्टी के बर्तनों पर कलाकृति करना पोट्री कहलाता है। पहला क्वेश्चन है, पोट्री कला मुख्य रूप से किस देश की कला है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ईरान की। पर्शिया ईरान की मूलतः कला है पोट्री कला। चीनी मिट्टी के बर्तनों पर चित्रकारी करना पोट्री कहलाता है। दूसरा क्वेश्चन है, राजस्थान में पोट्री कला को लाहौर से कौन लेकर आया था? तो राइट आंसर होगा option B, Mansingh. Persia Iran से लाहौर पाकिस्तान मुगल शासक अकबर इस कला को लेकर आया था, जबकि लाहौर पाकिस्तान से जयपुर शासक मानसिंह राजस्थान में इस कला को लेकर आए। तीसरा क्वेश्चन है, राजस्थान में ब्लैक पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कोटा की। बात करते हैं प्रमुख पोट्रियों के बारे में। ब्लू पोट्री जयपुर की प्रसिद्ध है, कागजी पोट्री अलवर व सांगानेर की प्रसिद्ध है, जबकि सुनहरी पोट्री का संबंध है बीकानेर और जैसलमेर जिले से। चौथा क्वेश्चन है, रईसी पोट्री किस पोट्री को कहा जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ब्लू पोट्री को रईसी पोट्री व अमीरी पोट्री भी कहा जाता है। ब्लू पोट्री राजस्थान के जयपुर जिले से संबंधित है। पांचों क्वेश्चन है, ब्लू पोट्री के जादूगर कृपाल सिंह शेखावत को पद्मश्री अवार्ड कब दिया गया? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 1974 में। 1974 में कृपाल सिंह शेखावत को पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया था। कृपाल सिंह शेखावत का जन्म राजस्थान के मऊ गांव सीकर जिले में हुआ है। कृपाल सिंह शेखावत के गुरु थे भूरे सिंह शेखावत, जिन्होंने गांव के चितेरे लिखे हैं। शिल्प गुरु अवार्ड वे पोट्री में 25 रंगों का प्रयोग करने के लिए कृपाल सिंह शेखावत को दिया गया था। छठा क्वेश्चन है, नीली पोट्री से संबंधित विशेषता नहीं है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, अरडू की लकड़ी का प्रयोग नहीं किया जाता, हरे रंग का कांच का प्रयोग किया जाता है, गोंद व साजी का प्रयोग व मुल्तानी मिट्टी का प्रयोग नीली पोट्री में किया जाता है। हरे रंग का कांच कहीरा कहलाता है। गोंद, साजी, सोडियम कार्बोनेट, क्वार्ट्ज, मुल्तानी मिट्टी आदि सभी का प्रयोग नीली पोट्री में किया जाता है, जिसका संबंध जयपुर जिले से संबंधित है। सातों क्वेश्चन है, ब्लू पोट्री से संबंधित कलाकार निम्न में से नहीं है, निम्न में से है सॉरी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। खेमराज, प्रभुलाल व सत्यनारायण, ये सभी कलाकार ब्लू पोट्री से संबंधित हैं, जबकि अन्य कलाकारों में महिला कलाकार हैं स्वर्गीय श्री नाथीबाई थी और वर्तमान में है मीनाक्षी राठौड़।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, ब्लू पोट्री का सर्वाधिक विकास किस काल में हुआ था? तो राइट आंसर होगा सवा राम सिंह सेकंड के शासनकाल में ब्लू पोट्री का सर्वाधिक विकास हुआ। ब्लू पोट्री को आमेर लाने का श्रेय मानसिंह प्रथम को जाता है। राम सिंह के काल में कालू व चूड़ामन ने दिल्ली के भोला कुम्हार से प्रशिक्षण प्राप्त कर ब्लू pottery kala को पुनर्जीवित किया था। नवा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, चीनी मिट्टी के बर्तनों पर काले रंग की प्रधानता किस पोट्री की विशेषता है? तो राइट आंसर होगा ब्लैक पोट्री, जिसे गरीबी पोट्री भी कहा जाता है, जो कोटा जिले की प्रसिद्ध है। गमले दाने कप प्लेट ये ब्लैक पोट्री की प्रमुख विशेषता है, जो कोटा के लिए कोटा के काफ़ी प्रसिद्ध है। दसवां क्वेश्चन है, सुनहरी पोट्री व गोल्डन पोट्री का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी बीकानेर और जैसलमेर, यानी ए व बी दोनों। बीकानेर व जैसलमेर जिले से संबंधित है सुनहरी पोट्री व गोल्डन पोट्री। इसमें सुनहरे रंग का प्रयोग किया जाता है। सुनहरे रंग से मिट्टी के बर्तन, चीनी मिट्टी के बर्तनों पर चित्रकारी की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डबल वर्क व कागजी पोट्री का संबंध राजस्थान के किस जिले से है, यानी किस स्थान से है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ए व बी दोनों, यानी अलवर व सांगानेर से डबल वर्क व कागजी पोट्री का संबंध है। छिद्र युक्त कागज के बर्तनों पर, यानी छिद्र युक्त कागज के बर्तनों पर चित्रकारी करना कहलाता है डबल वर्क या कागजी पोट्री। इसे सजावटी पोट्री भी कहा जाता है। तरल पदार्थों का प्रयोग कागजी पोट्री में नहीं किया जाता। कागजों को गलाकर बर्तन बनाने की कला पेपर मेसी कहलाती है। जी हाँ दोस्तों, कैसा लगा आपको ये सेशन हमें कमेंट करके बताना है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ।